Hello friends, RSS teaching centre में आपका स्वागत है। आज हम Bihar daroga का तीसरा वीडियो स्टार्ट करेंगे, जो Edu teria का vol-1 नया जो मार्केट में आ गया है उसका आज हम तीसरा वीडियो स्टार्ट करेंगे। और इसका जो पीडीएफ है सेंड कर दिया जाएगा RSS Teaching Center Telegram पर। तो देर ना करते हुए आज हम तीसरा वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, कर रहा है महिला प्रीमियर लीग डब्ल्यू पी यानी कि डब्ल्यू पी एल 2023 के पहले संस्करण के दौरान कुल कितने मैच खेले गए? तो कुल कितना मैच खेला गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, टोटल 22 मैच खेला है। आईपीएल की बात करेंगे, महिला आईपीएल की बात करेंगे तो प्रथम संस्करण में टोटल 5 टीम भाग लिया। टोटल कितना टीम? 5 टीम। और टोटल कितने मैच खेले गए हैं? तो 22 मैच खेले गए हैं। लेकिन क्वेश्चन पूछेगा कि पहला जो महिला आईपीएल हुआ उसमें किसने जीता? तो याद रखिएगा मुंबई इंडियंस जीता। किसने जीता? मुंबई इंडियंस ने जीता। और कहेगा क्वेश्चन में कि सबसे महंगे खिलाड़ी किन्हें चुना गया? तो याद रखिएगा महिला आईपीएल में सबसे महंगे खिलाड़ी स्मृति मंधाना को चुना गया तीन दशमलव फोर जीरो करोड़ में। तीन दशमलव फोर जीरो करोड़ में स्मृति मंधाना सबसे महंगे खिलाड़ी चुने गए, आर आरसीबी के द्वारा ही चुना गया था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, कर रहा है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में कह रहा है जी कि फरवरी 2023 में निम्न में से किस राज्यों में विधानसभा चुनाव नहीं कर, कराए गए हैं? तो कहाँ नहीं कराया गया? तो ऑप्शन में मणिपुर, मणिपुर में नहीं कराया गया है, त्रिपुरा, मेघालय और नागालैंड में कराया गया है और मणिपुर में नहीं कराया गया। तो इसका सही आंसर इनके डी हो जाएगा मणिपुर में। और मणिपुर की बात करेंगे तो तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान मणिपुर में ही है, कैमूर लमजाओ राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि बिहार सरकार द्वारा प्रतिवर्ष शहीद दिवस किस तिथि को मनाए जाने की घोषणा की गई है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 15 फरवरी। बिहार सरकार द्वारा शहीद दिवस बोल रहा है तो 15 फरवरी हो जाएगा इसका सही आंसर। एक तो शहीद दिवस होता है कितना, तीस, तीस जनवरी को शहीद दिवस मनाया जाता है और बिहार द्वारा शहीद दिवस 15 फरवरी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, कर रहा है क्वेश्चन में कि भारत का कौन सा राज्य मसाला उत्पादन में अग्रणी है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब मध्य प्रदेश हो गया, पहले केरल था मसाला में, पहले केरल था, वर्तमान में मसाला उत्पादन में मध्य प्रदेश हो गया है। तो इसका सही आंसर मध्य प्रदेश होगा। और चावल के उत्पादन कर, की बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा पश्चिम बंगाल में होता है। गन्ना की बात करेंगे उत्तर प्रदेश में होता है। आलू भी उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा होता है। तो इसका सही आंसर मसाला में मध्य प्रदेश होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा पृथ्वी की निगरानी हेतु नासा इसरो द्वारा संयुक्त रूप से निसार का प्रक्षेपण कब तक किया जाएगा? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 2024 तक हो जाएगा, 2024 तक।
नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, कर रहा है क्वेश्चन में कि श्री अन्न सम्मेलन वैश्विक मिलेट्स का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, नई दिल्ली में किया गया और इसके जो उद्घाटन किए थे नरेंद्र मोदी किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन सॉरी करा हाल ही के दिनों में चर्चा में रहा मतुआ महामेला का आयोजन किस राज्य में किया गया? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, पश्चिम बंगाल में किया गया। कहाँ? पश्चिम बंगाल में किया गया। पश्चिम बंगाल की बात करेंगे तो लोकसभा की सीट बयालीस है और राज्यसभा की सीट पश्चिम बंगाल में सोलह है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि सत्रहवें प्रवासी दिवस के दौरान लगभग कितने देशों के प्रवासी प्रतिनिधित्व ने भाग लिया था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सत्तर देश भाग लिया था। कितना? सत्तर देश भाग लिया था। लेकिन क्वेश्चन पूछेगा कि सत्रहवें प्रवासी दिवस का आयोजन कहाँ हुआ था? तो इंदौर में हुआ था, मध्य प्रदेश के इंदौर में हुआ था। और कहेगा क्वेश्चन में कि मुख्य अतिथि कौन आए थे? तो याद रखिएगा गुयाना के राष्ट्रपति आए थे, जिनका नाम क्या था? मोहम्मद इरफान अली। मोहम्मद इरफान अली थे, याद रखिएगा। तो इसका सही आंसर भी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा है? करा है क्वेश्चन में कि गोल्डन ग्लोब पुरस्कार 2023 के अंतर्गत सर्वश्रेष्ठ गीत का अवार्ड किसे दिया गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, नाटू नाटू को दिया गया है। कहेगा क्वेश्चन में कि गीत का अवार्ड किसे दिया गया तो नाटू नाटू। लेकिन कहेगा कि सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया तो याद रखिएगा, फिल्म कहेगा ना तो याद रखिएगा F A B L E Fabelmans को दिया गया है, फेबल्स मेंस को दिया गया है, याद रखिएगा। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो कह रहा है मिस यूनिवर्स 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका जो सही आंसर हुआ ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, अमेरिका में। कहाँ? अमेरिका में किया गया। यानी कि 2022 में जो मिस यूनिवर्स आयोजन किया गया, यानी कि इकहत्तरवें मिस यूनिवर्स था और अमेरिका में यानी कि न्यू ऑरलियंस शहर में किया गया था। और 2000 जो 22 में मिस यूनिवर्स का खिताब कहेगा किसने जीता तो याद रखिएगा वारबोनी ग्रेवियल ने जीता था। किसने जीता? तो वारबोनी ग्रेवियल जीता था। तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है क्वेश्चन में, हम्म कर रहा है कि हाल ही हाल ही में किसे विश्व के सबसे ऊंचे युद्ध क्षेत्र सियाचिन के कुमार पोस्ट पर तैनात किया गया है? तो किसे किया गया है तो देखते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, शिवा चौहान को। किसे? शिवा चौहान को किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि इंडोनेशिया मास्टर बैडमिंटन का पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, यानी कि जोनाथन क्रिस्टी को, जोनाथन क्रिस्टी हो जाएगा इसका सही आंसर। कहेगा क्वेश्चन में कि इंडोनेशिया मास्टर बैडमिंटन का जो आयोजन हुआ था यानी कि इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में हुआ था और पुरुष में तो ये जीता था, लेकिन आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि महिला में किसने जीता था तो याद रखिएगा महिला में आन से यांग जीता था, आन से यांग। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2023 का विषय है, तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, यानी कि digital all innovation and technology for gender equality हो जाएगा। तेरह का सही आंसर एक हो जाएगा। और महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो आठ मार्च को महिला दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है? कह रहा है क्वेश्चन में कि statue of statue of belief प्रतिमा संबंधित है, तो किन से संबंधित है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, भगवान शिव से संबंधित है। तो जितना भी स्टैचू है जरूर याद रखिए, स्टैचू ऑफ बिलीफ प्रतिमा किससे संबंधित है? तो याद रखिएगा भगवान शिव से संबंधित है। किन से संबंधित है? भगवान शिव से। और ये कहाँ पड़ता है? तो याद रखिएगा राजस्थान में पड़ता है। कहाँ? राजस्थान में पड़ता है। तो हमारा जो जो और स्टैचू है उसकी बात करते हैं, जैसे में राजस्थान में एक और है स्टैचू ऑफ पीस भी कहाँ है? राजस्थान में है। स्टैचू ऑफ पीस कहेगा तो राजस्थान में है। उसके बाद कहेगा क्वेश्चन में कि स्टैचू ऑफ यूनिटी कहाँ है? तो गुजरात में है, सरदार वल्लभ भाई पटेल का यानी कि स्टैचू यानी कि मूर्ति है। उसके बाद बोलेगा कि स्टैचू ऑफ इक्वालिटी कहाँ है? तो याद रखिएगा हैदराबाद में है, इसमें संत रामानुजा का यानी कि मूर्ति है। उसके बाद बात करेंगे तो क्वेश्चन पूछ सकता है स्टैचू ऑफ नॉलेज कहाँ है? तो स्टैचू ऑफ नॉलेज महाराष्ट्र में है और एक इनका मूर्ति है तो बी आर अंबेडकर का है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि क्वाड शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। कहाँ? ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। यानी कि क्वाड की बात करेंगे तो 2023 में जो आयोजन होगा ऑस्ट्रेलिया में होगा, जबकि 22 का आयोजन कहाँ हुआ था? जापान में किया गया था। और क्वाड में चार देश है, कौन कौन है? ऑस्ट्रेलिया है, भारत है, जापान है और अमेरिका है। और क्वाड को सबसे पहले यानी कि कौन? शिंजो आबे का then है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में कह रहा है जी कि किस शहर को सर्वश्रेष्ठ हेरिटेज सिटी का पुरस्कार दिया गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, अहमदाबाद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है एयर इंडिया ने किसे साथ अपने विलय को मंजूरी दी है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, विस्तारा को। किसे? विस्तारा को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि अंडर 19 वर्ल्ड कप की मेजबानी 2024 किस देश द्वारा किया जाएगा? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, श्रीलंका के द्वारा। 2024 में किसके द्वारा किया जाएगा? श्रीलंका में। जबकि 2026 की बात करेगा, 2026 की बात करेगा, 2026 की 2026 की बात करेगा कि कहाँ किया जाएगा, तो याद रखिएगा 2026 में तो जिम्बाब्वे और नामीबिया में होगा। कहाँ? जिम्बाब्वे और नामीबिया में होगा, याद रखिएगा, लेकिन 24 में श्रीलंका में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में जी कि वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 में भारत का स्थान यानी कि कौन सा है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, एक सौ छब कितन वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 में भारत का स्थान तो 2023 में 126 था, बिल्कुल 126 था, यानी कि 2023 में कहेगा कि भारत का स्थान हैप्पीनेस में तो याद रखिएगा 126 और पहले स्थान पर फिनलैंड, पहले स्थान पर फिनलैंड याद रखिएगा। और टोटल कहेगा कितना देश में तो याद रखिएगा 136 देश में भारत का स्थान 126 है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा करा है क्वेश्चन में कि बत्तीसवें व्यास सम्मान 2023 किसे सम्मिलित यानी कि सम्मानित किया गया है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ज्ञान चतुर्वेदी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ज्ञान चतुर्वेदी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, कह रहा है कि पाक जलडमरू मध्य को तेजी से पार यानी कि तेजी से तैरकर पार करने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, सपन्ना रमेश यानी कि सेलार हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है जी कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा किसे यानी कि प्रेसिडेंट्स कलर अवार्ड प्रदान किया गया है, तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, आईएनएस द्रोणाचार्य को। किसे? आईएनएस द्रोणाचार्य हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है भारत के पहली यानी कि व्यवहारिक प्रयोगशाला स्थापित की गई है, तो तेईस का सही आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, जयपुर हो जाएगा, जयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है मेथेनॉल से चलने वाली पहली बस का अनावरण नागपुर में किसके द्वारा किया गया, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, नितिन गडकरी के द्वारा। क्या? नितिन गडकरी के द्वारा इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है कि हाल ही में इला भट्ट का निधन हो गया, उनका संबंध किस क्षेत्र से है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक समाज सेवा से संबंधित है। कौन है? समाज सेवा से ये संबंधित व्यक्ति हैं और इन्होंने एक संघ के भी स्थापना किए थे, यानी कि स्वश्री महिला संघ की स्थापना यानी कि ये किए थे। कौन? इला भट्ट। तो ये समाज सेवा थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है भारत का दूसरा सबसे बड़ा नदी बेसिन कौन है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, गोदावरी बेसिन। दूसरा में गोदावरी बेसिन, लेकिन पहला में सबसे बड़ा कहेगा तो कौन हो जाएगा? गंगा बेसिन हो जाएगा, लेकिन दूसरा में कहेगा तो गोदावरी बेसिन। गंगा की बात करेंगे तो इसको राष्ट्रीय नदी का दर्जा 2008 में दिया गया था। कब? 2008 में। और गंगा नदी की लंबाई जो है कितना है? 2525 किलोमीटर है, यानी कि 25-25 याद रखिएगा किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? कर रहा है सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित दर्रा, तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, नाथुला दर्रा। नाथुला दर्रा सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित है, जो कहाँ है? सिक्किम में है। और इसके ऊंचाई की बात करेंगे तो ये कितना है? तैंतालीस सौ अट्ठाईस मीटर है। कितना? तैंतालीस सौ अट्ठाईस।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है केसर मिश्रण है, केसर किसका मिश्रण है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, बीज और कलियों का हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है मिकिर की पहाड़ी स्थित है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा असम। मिकिर की पहाड़ी कहाँ है? असम में। लेकिन कहेगा मेरी मिसमी और डाफला और अबोहर कहाँ है? तो अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा, लेकिन मिकिर की पहाड़ी कहेगा तो असम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में आपसे कर रहा है जी, तो करा है वृक्षों के काट यानी कि काटने से बचाने हेतु चिपको आंदोलन कब शुरू किया गया? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, उन्नीस सौ सत्तर हो जाएगा। कब? उन्नीस सौ सत्तर। उसके बाद करा है क्वेश्चन में कि निम्न, निम्न में से किसका संबंध पारिस्थितिकी संतुलन से नहीं है? तो किसका संतुलन से नहीं है? तो यहाँ डी यानी कि औद्योगिक प्रबंधन ये पारिस्थितिकी संतुलन से संबंधित नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है जी कि निम्नलिखित में कौन सा देश स्थल रुद्र है? तो ऑप्शन में कौन हो जाएगा? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, हंगरी है ना, जो स्थल रुद्र देश है। हंगरी है जो स्थल रुद्र देश है, जो यूरोप का देश है। हंगरी किस देश यानी कि किस महादेश का है? तो यूरोप का है। और बात करेंगे सबसे बड़ा स्थल रुद्र देश कौन है? तो याद रखिएगा कजाकिस्तान सबसे बड़ा है। दूसरा में, दूसरा नंबर पे मंगोलिया आ जाएगा, लेकिन सबसे बड़ा याद रखिएगा कजाकिस्तान। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है वनस्पति जलवायु का सही सूचा यानी कि सूच यानी कि सूच यानी कि सूचक है, यह कथन किसका है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि थॉर्नवेट का हो जाएगा। वनस्पति जलवायु का सही सूचक है, यह कथन किसका है? तो थॉर्नवेट का हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि भारत में अप्रत्यक्ष निर्वाचन की प्रथा किस वर्ष आरंभ की गई? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अठारह सौ बानवे हो जाएगा, अठारह सौ बानवे। यानी कि भारत में अप्रत्यक्ष निर्वाचन के जो प्रथा अठारह सौ बानवे में प्रारंभ की गई थी, इसके साथ ही अठारह सौ बानवे में भारत यानी कि परिषद अधिनियम के तहत यानी कि यानी कि क्या कह सकते हैं, राजस्व एवं व्यय अथवा बजट पर बहस करने के कार्य तथा क्या किया था, कार्यकारिणी से प्रश्न पूछने का भी शक्ति दिया गया था। किसे? अठारह सौ बानवे से ही दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्न में से कौन सी घटना सबसे पहले घटित हुई? तो कौन घटित हुआ था? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा इलाहाबाद के संधि। इलाहाबाद के संधि की बात करेंगे तो सत्रह सौ पैंसठ में हुआ था। उसके बाद बात करेंगे प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध, तो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध की हम बात करेंगे तो सत्रह सौ पचहत्तर से ये बेरासी चला था, फिर ये सालबाई के संधि के तहत समाप्त किया गया था। उसके बाद तृतीय आंग्ल मैसा यानी कि तृतीय तृतीय मैसूर युद्ध की बात करेंगे तो ये चला था कब? सत्रह सौ यानी कि नब्बे से बानवे चला था। और उसके बाद सालवाई के संधि बोल रहा है ना, तो सत्रह सौ बेरासी हो जाएगा, सत्रह सौ बेरासी हो जाएगा, सत्रह सौ बेरासी। तो इसमें सबसे पहले कौन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, यानी कि इलाहाबाद के संधि। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है?
नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस एक ने सुभाष चंद्र बोस को देश नायक कहकर संबोधित किया था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा रविन्द्रनाथ टैगोर। किसने? रविन्द्रनाथ टैगोर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन में भारत छोड़ो आंदोलन के समय भारत के प्रधान सेनापति कौन था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, लॉर्ड वेवेल हो जाएगा। क्या? लॉर्ड वेवेल हो जाएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है मुस्लिम लीग के द्वारा सर्वप्रथम प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस कहाँ मनाया गया? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, कलकत्ता में। कहाँ? कलकत्ता में प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस उन्नीस सौ छियालीस को मनाया था ना, कलकत्ता में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि दिल्ली सल्तनत में दीवाने अर्ज विभाग की स्थापना किसके द्वारा किया गया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा बलबन के द्वारा। और ये दीवाने अर्ज सैन्य विभाग था जो बलबन के द्वारा शुरू किया गया था। फिरोज शाह तुगलक की बात करेंगे तो ये यानी कि दीवाने, इस बात करेंगे तो दीवाने इश्तिहाक फिरोज शाह तुगलक स्थापित किया था, दीवाने बंदगान फिरोज शाह तुगलक स्थापित किया था, ये सब फिरोज यानी कि फिरोज शाह तुगलक किया था। लेकिन इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा बलबन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन फारसी का प्रथम कवि था, यानी कि जिसने अपनी कविता में भारतीय पर्यावरण को चित्रित किया? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा अमीर खुसरो। कौन था? अमीर खुसरो इसका सही आंसर होगा। अमीर खुसरो निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे, ये भी याद रखिएगा। और अमीर खुसरो की बात करेंगे तो तूतिया हिंद किन्हें कहा जाता है? अमीर खुसरो, या तो हिंदुस्तान का तोता भी अमीर खुसरो को ही कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि निम्न में से कौन सही सुमेलित है? तो चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे बिल्कुल सही, तैमूर तेरह सौ अंठानवे बिल्कुल सही, तालीकोटा पंद्रह पैंसठ सही, यानी कि सभी सही है। तो इसका सही आंसर सभी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है जौनपुर की स्थापना किस शासक के द्वारा की गई? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। यानी कि जौनपुर की स्थापना फिरोज शाह तुगलक अपने चचेरे भाई जौना खां, जिसको आप मोहम्मद बिन तुगलक कहते हैं, इसके स्मृति में कराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ मिलता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा नर्मदा घाटी में। कहाँ मिलता है? नर्मदा घाटी में मिलता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि सैंधव सभ्यता के महान स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? एक हो जाएगा मोहनजोदड़ो से। कहाँ से? मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। और इसके लंबाई उत्तर से दक्षिण की बात करेंगे तो पचपन मीटर है और चौड़ाई की बात करेंगे पूरब से पश्चिम तो तैंतीस मीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि शासक के द्वारा सर्वप्रथम पाटलिपुत्र की राजधानी के रूप में चयन किया गया था, तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा उदयन हो जाएगा। क्या? उदयन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है भारतीय भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा अंगीकृत किया गया, तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत हुआ था। कब? छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। लेकिन संविधान पूर्ण रूप से लागू कब हुआ था? तो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची का है? तो समवर्ती सूची का कौन है? तो सी हो जाएगा जनसंख्या नियंत्रण एवं परिवार नियोजन समवर्ती सूची का विषय है, याद रखिएगा। और वर्तमान में समवर्ती सूची में बावन विषय है, पहले सैंतालीस था, वर्तमान में बावन है। उसके बाद पुलिस दिया हुआ है, राज्य स्वास्थ्य स्वच्छता दिया हुआ है, ये राज्य सूची का विषय है, तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, कर रहा है क्वेश्चन में कि भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, उद्देशिका को। किसे? उद्देशिका को कहा जाता है। भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? तो उद्देशिका हो जाएगा, उद्देशिका हो जाएगा, याद रखिएगा। और के मुंशी ने इसे ही यानी कि उद्देशिका को ही राजनीतिक जन्म पत्री कहा था। और जबकि बी आर अंबेडकर संवैधानिक उपचारों के अधिकार को संविधान की आत्मा एवं हृदय कहे थे, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा है, करा है क्वेश्चन में कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद केंद्रीय सतर्कता आयोग का वर्णन करता है? तो इसका सही आंसर, इसका तो अनुच्छेद में थोड़ी है, तो ए डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं होगा। यानी केंद्रीय सतर्कता आयोग का जो गठन हुआ था उन्नीस सौ चौंसठ में केंद्र सरकार के द्वारा पारित एक प्रस्ताव पर के तहत हुआ था और ये संथानम समिति के सिफारिश पर इसका गठन हुआ था, इसलिए इसका अनुच्छेद में वर्णित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है भारतीय संसद के सबसे बड़ी समिति कौन सी है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, प्रकलन समिति हो जाएगा। क्या हो जाएगा? प्रकलन समिति। इसमें तीस सदस्य होता है और तीसों लोकसभा से होता है और इसके जो सदस्य होते हैं यानी कि इसका जो कार्यकाल होता है एक वर्ष का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, कर रहा है क्वेश्चन में, करा है क्वेश्चन में जी कि प्रत्येक राज्य में लोकसभा तथा विधानसभा के सीटों का निर्धारण परिसीमन आयोग के द्वारा किया जाता है। इस परिसीमन आयोग ने कब तक हस्तक्षेप नहीं किया जाएगा? तो 2026 तक नहीं हस्तक्षेप किया जाएगा, यानी कि आप 2026 के बाद ही यानी कि लोकसभा या विधानसभा के सीट में बढ़ोतरी कर सकते हैं, 2026 तक आप इसमें चेंजिंग नहीं कर सकते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, कर रहा है क्वेश्चन में कि संविधान के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय के विधि के प्रश्न पर राय लेने का अधिकार है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, राष्ट्रपति को। किसे है? राष्ट्रपति को। भारतीय संविधान अनुच्छेद 143 के तहत भारत के राष्ट्रपति विधि तथा यानी कि व्यापक महत्व के संदर्भ में सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लेने की शक्ति किस अनुच्छेद के तहत? 143 के तहत है। तो राष्ट्रपति हो यानी कि इसका सही आंसर राष्ट्रपति हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष संवैधानिक प्रमुख है, तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, राज्यपाल हो जाएगा। क्या? राज्यपाल हो जाएगा, राज्यपाल हो जाएगा। यानी कि अनुच्छेद एक सौ चौवन के तहत राज्य का कार्यपालिक शक्ति जो होता है राज्यपाल में निहित होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा करा है सतत विकास के लिए आवश्यक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? जैविक यानी कि जैविक विविधता का संरक्षण सही है, प्रदूषण पर नियंत्रण है सही है, निर्धनता का घटाना ये भी सही है, उपयुक्त सभी हो जाएगा, चौवन का उपयुक्त सभी हो जाएगा।
सभी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है वर्षा की मात्रा निर्भर करती है, तो किस पर करेगा? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, वायुमंडल की नमी पर निर्भर करेगा। ठीक है, वर्षा जो मापा जाता है रेनगेज से मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है जी नगरीकरण एवं औद्योगिकरण हानिकारक है, तो छप्पन का सही आंसर क्या हो जाएगा? संतुलन विकास के लिए सही है। उसके बाद करा पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी के लिए ये भी सही है। करा है जैव विविधता संरक्षण के लिए ये भी सही है, यानी कि उपयुक्त सभी हो जाएगा, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो कह रहा है कि साइलेंट वैली परियोजना निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, केरल। साइलेंट वैली कहेगा तो केरल, लेकिन सिलिकॉन वैली भारत में कहेगा तो बंगलुरु को कहा जाता है silicon valley, silent valley Kerala हो जाएगा या शांत घाटी केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है भारत में सबसे अधिक जैव विविधता संपन्न क्षेत्र है, तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पश्चिम घाट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पश्चिम घाट हो जाएगा। और बात करेंगे जैव विविधता क्षेत्र, जिसमें पूर्वी हिमालय भी है, पश्चिम घाट भी है, यानी कि सुंडालैंड भी है, ये भी ये सब है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा क्वेश्चन में कि एलेक एलेक यानी कि इलेक्ट्रा गोल्ड कप का संबंध किससे, यानी कि किससे संबंधित है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, टेबल टेनिस है। किसे? टेबल टेनिस हो जाएगा। क्या? Table tennis. नेक्स्ट क्वेश्चन करा निम्नलिखित में कौन सा देश सार्क का सदस्य नहीं है? सार्क में टोटल आठ देश हैं, जिसमें ऑप्शन में कौन है जो सार्क का सदस्य नहीं है? तो सी हो जाएगा, म्यांमार का सार्क का सदस्य नहीं है, याद रखिएगा। और सार्क की स्थापना उन्नीस सौ पचासी में हुआ था, सार्क की स्थापना उन्नीस सौ पचासी में हुआ था, याद रखिएगा। और इसमें आठ देश कौन कौन है तो याद रखिएगा, भारत के चारों साइड यानी कि भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, श्रीलंका, मालदीव, अफगानिस्तान। तो यहाँ म्यांमार नहीं हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि वह रेखा जो धूप के समान अवधि वाले स्थानों को मिलाते हुए खींचा जाता है उसे कहते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, आइसोहेल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आइसोहेल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में इनमें से कौन सा लोकनृत्य छत्तीसगढ़ राज्य से है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, पंडवानी। पंडवानी छत्तीसगढ़ का है, नवरानी भी छत्तीसगढ़ का है, डागला भी छत्तीसगढ़ का है। उसके बाद बात करेंगे लाहो बंगला दिया हुआ है, ये मेघालय का है। उसके बाद बात करेंगे छपेली दिया हुआ है, तो ये भी ये, ये छपेली जानते हैं कहाँ का हो जाएगा? हिमाचल प्रदेश का हो जाएगा। छपेली हो जाएगा और डांगी भी हो जाएगा हिमाचल का, और महाथू भी कहाँ हो जाएगा? हिमाचल का हो जाएगा। उसके बाद रासलीला, नौटंकी और कजरी तो जानते हैं कि उत्तर प्रदेश का हो जाएगा। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस बोल रहा है, तो अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस बोल रहा है तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, छः अप्रैल को हो जाएगा। और राष्ट्रीय खेल दिवस कहेगा ना, राष्ट्रीय खेल दिवस, राष्ट्रीय खेल दिवस तो उनतीस अगस्त, और अंतर्राष्ट्रीय खेल कहेगा तो छः अप्रैल हो जाएगा, याद रखिएगा। और बात करेंगे ग्यारह दिसंबर के, तो विश्व पर्वत दिवस ग्यारह दिसंबर, विश्व पर्वत दिवस ग्यारह दिसंबर। और इक्कीस इक्कीस सितंबर की बात करेंगे तो विश्व शांति दिवस, तो अंतर्राष्ट्रीय खेल बोला तो छः अप्रैल हो जाएगा, राष्ट्रीय कहता तो उनतीस अगस्त। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है संगीत नाटक अकादमी की स्थापना कब हुआ? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, यानी कि उन्नीस सौ तिरपन हो जाएगा। कब हो जाएगा? उन्नीस सौ तिरपन। और ललित कला अकादमी की बात करेंगे तो उन्नीस सौ चौवन हो जाएगा। साहित्य अकादमी की बात करेंगे तो ये भी उन्नीस सौ चौवन में हुआ था, तो इसका सही आंसर उन्नीस सौ तिरपन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है असम, कर रहा है क्वेश्चन में कि असम राइफल का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका सही आंसर शिलोंग हो जाएगा। कहाँ हो जाएगा? शिलोंग हो जाएगा। और इसका स्थापना कब हुआ था? अठारह सौ पैंतीस में हुआ था। कब? अठारह सौ पैंतीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है एम्पियर सेकेंड निम्नलिखित में से किसकी इकाई है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, आवेश का है। किसका? आवेश का हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा है? करा है मानव शरीर के कौन से दो यानी कि मुख्य अंगों में काफ़ी मात्रा में चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है? तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, हृदय और मस्तिष्क में चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है कि प्रत्यावर्ती धारा का आविष्कार किस वैज्ञानिक के द्वारा किया गया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, निकोलो टेस्ला के द्वारा हो जाएगा, निकोलो टेस्ला। गुरुत्वाकर्षण का नियम की बात करेंगे तो न्यूटन हो जाएगा। और ग्रामोफोन दिया हुआ है, यानी कि थॉमस अल्वा एडिसन दिया हुआ है तो ग्रामोफोन का हो जाएगा। और अल्बर्ट आइंस्टीन की बात करेंगे तो प्रकाश विद्युत प्रभाव हो जाएगा इसका खोज। और ई बराबर एम सी स्क्वायर भी अंश, ई बराबर एम सी स्क्वायर आइंस्टीन दिया था, बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में जी कि विभवांतर को स्थिर रखते हुए एक परिपथ का प्रतिरोध आधा कर दिया जाए तो धारा पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, दुगना हो जाएगा। कितना? दुगना हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा निम्नलिखित में से किस रंग का विचलन कोण सबसे यानी कि कम होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, लाल का विचलन कम होता है। लाल का तरंगदैर्ध्य ज़्यादा होता है और विचलन कम होगा, और बैंगनी का विचलन अधिक होगा और तरंगदैर्घ्य कम होगा, तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि यदि एक वास्तविक वस्तु का प्रतिबिंब बन यानी कि बनाने के लिए उत्तल दर्पण का उपयोग किया जाता है तो निम्नलिखित में कौन सा कथन गलत है? तो गलत होगा कौन? तो इसका एक हो जाएगा, प्रतिबिंब वास्तविक है, ये गलत हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में से क्या आर्किमिडीज के सिद्धांत पर आधारित नहीं है? तो कौन है जो आधारित नहीं है, तो यहाँ पर डी हो जाएगा, ओडोमीटर नहीं है, बाकी हाइड्रोमीटर हो जाएगा, पनडुब्बी हो जाएगा, लैक्टोमीटर या आर्किमिडीज के सिद्धांत पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में से कौन रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है, तो कौन हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर एक यानी कि मक्खन का खट्टा होना, यानी कि रासायनिक परिवर्तन में दोबारा नहीं बनेगा, एक बार जो बन जाने के बाद दोबारा नहीं बनेगा। जैसे मैं दूध से दही बनना, दही अब दूध बनेगा नहीं, तो एक बार से दोबारा नहीं बनेगा, वो रासायनिक होगा। उसी प्रकार से मक्खन खट्टा हो जाएगा तो सही मक्खन बनेगा नहीं, तो रासायनिक हो जाएगा, और दोबारा बनेगा वो भौतिक रहेगा। इसका आंसर एक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है कि निम्नलिखित में कौन सा एक ऊर्ध्वापातक पदार्थ नहीं है, तो कौन है जो नहीं है, तो इसका सही आंसर एक हो जाएगा, सोडियम सल्फेट नहीं है, कपूर है, नेफ्थलीन है, अमोनिया क्लोराइड है। उसके बाद कह रहा है कि किसी तत्व के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ सात है, तो इसकी संयोजकता क्या होगा, तो इसकी संयोजकता यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, एक हो जाएगा, यानी कि बाहरी में यानी कि वन आवर जाएगा तो ना ये ऑक्टेट हो पूरा करेगा, तो यहाँ पर ये सेवन है तो वन आवर रहेगा तो एट हो जाएगा, तो ऑक्टेट हो जाएगा, तो यहाँ पर वन हो जाएगा, यानी कि संयोजकता इसका वन हो जाएगा। पचहत्तर का सही आंसर क्या डी हो जाएगा, पचहत्तर का सही आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। यानी कि किसी तत्व के परमाणु को यानी कि अंतिम कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन, आठ इलेक्ट्रॉन पूरा करने के होता है ना, तो यहाँ पर सात इलेक्ट्रॉन है, तो अपने कोष को पूरा करने के लिए एक इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता होता है, और तो वही एक इलेक्ट्रॉन को क्या कहेंगे, संयोजकता कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कह रहा है कि वे अम्ल यानी कि जिनमें हाइड्रोजन के साथ ऑक्सीजन के अतिरिक्त अन्य धात्विक तत्व होते हैं क्या कहलाते हैं, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अनॉक्सी अम्ल कहलाता है। क्या, अनॉक्सी अम्ल कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है मिथाइल ऑरेंज का क्षारीय माध्यम में कैसा रंग होता है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, गुलाबी, यानी कि पीला गुलाबी, पीला गुलाबी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कह रहा है एल्युमिनियम ऑक्साइड प्राकृतिक में खाली स्थान होते हैं, तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, उभयधर्मी होते हैं। क्या होते हैं, उभयधर्मी। नेक्स्ट क्वेश्चन करा रासायनिक गुणों के माध्यम मेंडलीफ ने किन तत्वों के साथ मिलकर बने यौगिक पर ध्यान केंद्रित किया था, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन हो जाएगा, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा तत्व आवर्त सारणी का सर्वाधिक विद्युत यानी कि विद्युत ऋणात्मक तत्व है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, फ्लोरीन हो जाएगा। विद्युत ऋणात्मक कहेगा तो फ्लोरीन हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि ग्रेफिन क्या है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, कार्बन का अपरूप हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि यूट्रोफिकेशन के परिणाम स्वरूप निम्न में से किसका न्यूनीकरण होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या बी हो जाएगा? विलीन ऑक्सी यानी कि ऑक्सीजन का हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में से कौन सा एक कीटभक्षी पौधा नहीं है? कीटभक्षी पौधा कौन नहीं है? तो एक नहीं है, यानी कि प्रोथैलस कीटभक्षी पौधा नहीं है, घटपर्णी है, सेंड्यू है, वीनस फ्लाई ट्रैप है, एक नहीं हो जाएगा। पहला वनस्पति विज्ञान यानी कि विज्ञानी किसे माना जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, थियोफ्रेटस हो जाएगा, थियोफ्रेटस। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा एंटीबायोटिक निम्नलिखित में से किस कवक से प्राप्त किया जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पेनिसिलिन से प्राप्त होता है। किसे? पेनिसिलिन से। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है कि निम्न में से कौन सा पादप हार्मोन कोशिका विभाजन से संबंधित है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, साइटोकाइनिन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? साइटोकाइनिन। साइटोकाइनिन का खोज मिलर किया था उन्नीस सौ पचपन में, उन्नीस सौ पचपन में किया था। और साइटोहाइनिन जो साइटोहाइन यानी कि काइनिन हार्मोन है, ये जो है कोशिका विभाजन में मदद करता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है श्वसन का पहला चरण ग्लूकोज का खाली स्थान में विखंडन होता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, पाइरुवेट में, पाई पाइरुवेट हो जाएगा इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन करा निम्नलिखित में कौन सा पौधा ब्रायोफाइट समूह के अंतर्गत आते हैं? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि मार्केसिया हो जाएगा। क्या? मार्केसिया हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा उस वाहिनी का नाम क्या है जो पुरुष के वृषण से निकलती है और शुक्राणु के शरीर में ले जाती है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि शुक्रवाहिका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है हमारी आंखों में लेंस का क्या काम है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, आंखों की फोकस दूरी को बदलना, यही काम है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि रक्त में पाया जाने वाला कौन सा घटक शरीर में ऑक्सीजन परिवहन के लिए जिम्मेदार होता है? तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, आरबीसी हो जाएगा, RBC red blood corpuscles. Next question कर रहा है कि आदृश निर्यात का अर्थ होता है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, सेवाओं का निर्यात हो जाएगा, सेवाओं का निर्यात। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कर रहा है, कर रहा है क्वेश्चन में कि छठी पंचवर्षीय योजना के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम शुरू किया गया था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, एकीकृत ग्रामीण विकास, एकीकृत ग्रामीण विकास हो जाएगा। और छठी पंचवर्षीय योजना का जो काल था उन्नीस सौ अस्सी से पचासी था, उन्नीस सौ अस्सी से पचासी। और जो ग्रामीण विकास कार्यक्रम था दो अक्टूबर उन्नीस सौ अस्सी में प्रारंभ किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा है, करा है क्वेश्चन में कि परछन बेरोजगारी का समानता क्या अर्थ होता है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, श्रमिक की सीमा यानी कि सीमांत उत्पादन उत्पादकता शून्य है, सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा राष्ट्रीय आय समिति का गठन किस वर्ष किया गया था, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ उनचास हो जाएगा। और राष्ट्रीय आय समिति का पहले अध्यक्ष पीसी महालनोबिस थे, याद रखिएगा। और यहाँ पर मैथ का क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन दिया हुआ है, तो इसका जब आंसर निकालिएगा तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और संतानवे की बात करेंगे तो संतानवे का आप कैलकुलेशन कीजिएगा तो ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा। सिंपल क्वेश्चन है, ऐसे ये सब प्लेलिस्ट में जाके देखिएगा, बताया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन अंठानवे का, अंठानवे की बात करेंगे तो अंठानवे का सही आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, निकालिएगा तो। और निन्यानवे की हम बात कर लेते हैं तो निन्यानवे का सही आंसर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। और सौ की बात करेंगे तो सौ का सही आंसर क्या हो जाएगा, सौ का सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। तो बस आज भर इतना ही रहने देते हैं। और देखिए ज़्यादा टाइम ना लगने के चलते हम ज़्यादा डिस्कशन नहीं करा पाते हैं, तो बस आज भर इतना ही। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए और चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब कीजिए। बस आज भर इतना ही। जय हिंद, जय।